दोस्तों लगबग 5 मिलियन ट्विट्स के बाद आज हाईजटेक मोदी जौब दो पहले नमबर पे ट्रेंड करने लगा इसे साफ जाहिर होता है कि देश में कितनी बिरुजगारी है इस बिरुजगारी और बढ़ते बरास्टाचार के खिलाफ लोगों का गुसा बढ़ता है जाँ जा रहा है दोस्तों अलग-अलग लोगों के अलग-अलग ट्विट्स में अलग-अलग जवाब थे सबी ने अपने-अपने तरीके से जवाब दिया और बहुत सारे टीचरों के ट्विट्स को हजारों में रिट्विट भी किया गया दोस्तों हमें पता है कि इस पेंडेविक इस्तिती में गुर्मेंट का सभी को साथ देना चाहिए लेकिन इनके अलग-अलग इस्यूसन जैसे एसे सी रिल्विज इत्यादिये बगतर रवये को देखते हुए छात्रों और टीचरों का ये कदम उठाना लाजमी है भैकेंसियां बंद होती जा रही है लोगों की नोकरियां छूपती जा रही है और सरकार प्राविटाइजेशन की और ही अपना कदम बढ़ाती जा रही है प्राविट कंपनी तो नोकरियां दे सकती है अच्छी सैलरी भी दे सकती है पर सबसे वड़ी कमी होती है जौब सेक्रूटी की यानि ये आपको हमेशा डर रहेगा कि कब आपको नौकरी से हाथ धोना पर सकता है आप खुद महीं जानते हैं इसी कारण से आज युवा बड़ी बड़ी डिग्रियां लेने के बाब जू दूरुप D की नौकरी भी करने के लिए तयार हो जाते हैं अज हमारे देश में डिग्रिय धारियों का मजाक उड़ाया जाता है उसका कारण भी सरकार की एजुकेशन लिवस्था ही है अगर लड़कों को व्रेजवेशन, बीटेक, एमटेक, एमबीए इत्यादी में 60%, 70%, 80% नमबर आ रहे हैं डिग्रियां अच्छे से मिल जा रही है उसके बावजुद अगर न्यूज चैनलों पे मजाक उड़ाया जा रहे हैं कि इतनी डिग्रियां लेने के बावजुद के पास क्वालिटी नहीं है या कोश्चन का जवाब नहीं दे पाते हैं तो इसके दो सी अपके इंस्च्यूशन हैं हमने सरकार बनाया दवस्था को स भीदान देता है तो नीडर होकर सामने आईए और आवाज उठाईए अभी नहीं तो कभी नहीं क्योंकि वेवस्थाएं बिगरती जाएंगी और हम हाथ पे हाथ धरे बैठे रह जाएंगे और सबसे ज़्यादा आपके आने वाले पीड़ियों को दिखते होंगी वे रोड सब्सक्राइब करें और हमारे चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले आपका बहुत बहुत धन्यवाद आपका बाएंगे